Stock journey में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं आपका दोस्त अभिषेक शर्मा और आज हम बात करने वाले हैं शानदार स्टॉक ट्राइडेंट लिमिटेड के बारे में। दोस्तों देखिए, हम आज इस वीडियो में डिस्कस करेंगे क्या स्ट्रेटजी हमें अपनानी चाहिए दो दिसंबर यानी कल के दिन के लिए, कौन से इम्पोर्टेंट सपोर्ट्स होने वाले हैं, कौन से हैं इम्पोर्टेंट टारगेट्स। तो दोस्तों फटाफट से शुरू करते हैं। देखिए, अगर आज की क्लोजिंग देखें तो उनचास रुपये चालीस पैसे के करीब हमें देखने को मिली थी। पाँच परसेंट के करीब आज भी स्टॉक में गिरावट का सिलसिला हमें देखने को मिला। लेकिन डिलीवरेबल क्वांटिटी की बात करते हैं तो सैंतालीस परसेंट के करीब डिलीवरेबल क्वांटिटी हमें स्टॉक में उठती हुई दिखी। तो फटाफट से डिस्कस करते हैं अब इसके चार्ट्स के बारे में। देखिए दोस्तों, आपके सामने ट्राइडेंट का डेली चार्ट हमने लगाया हुआ है और लगातार गिरावट का सिलसिला हमें जारी देखने को मिल रहा है डेली चार्ट बेसिस पर। दोस्तों अगर बात करें इस स्टॉक की तो देखिए ऊपर की तरफ शानदार हाई स्टॉक ने लगाया था, करीबन उनसठ रुपये छियानवे पैसे का शानदार हाई दिखाने के बाद यहाँ पर गिरावट जारी है उनचास रुपये चालीस पैसे पर आज के दिन क्लोजिंग हमें देखने को मिल रही है। दोस्तों बात करें यहाँ पर क्या स्ट्रेटजी स्टॉक में हमें अपना कर चलनी चाहिए। देखिए दोस्तों, डेली चार्ट बेसिस पर जो गिरावट है वो जारी है। तो देखिए अगर आप यहाँ पर फ्रेश बाइंग करने की सोच रहे हैं तो थोड़ा भी आपको इस समय वेट करके चलना चाहिए क्योंकि स्टॉक में गिरावट जारी रह सकती है। लेकिन अगर आपके पोर्टफोलियो में पहले से ही दिक्कत स्टॉक शामिल है तो आपको यहाँ पर कंटिन्यू टू होल्ड करके रखना है। जी हाँ दोस्तों, कंटिन्यू टू होल्ड करके रखना है अगर आपका एक लॉन्ग टर्म व्यू इस चार्ट में है। दोस्तों सपोर्ट्स की बात करें तो अड़तीस रुपये अस्सी पैसे का एक सपोर्ट नीचे की तरफ बनता हुआ नज़र आ रहा है। अगर ये सपोर्ट ब्रेक होता है दोस्तों तो भयंकर गिरावट स्टॉक में हमें देखने को मिलेगी। तो इस सपोर्ट पर बिल्कुल आपको नज़रें गड़ा कर रखनी है और यही स्ट्रेटजी आपको अपनानी है दोस्तों। आप चाहें तो अपनी खुद के एनालिसिस, खुद की रिसर्च ज़रूर करके चल सकते हैं। दोस्तों देखिए, बात करें टारगेट्स की, अगर ऊपर की तरफ तेज़ी आती है तो कहाँ ये स्टॉक जाकर रुकने वाला है। तो देखिए पहला टारगेट अचीव करेगा फिफ्टी फाइव रुपीज़ का, अगर ऊपर की तरफ तेज़ी फिर से जारी रहने वाली है। तो यही स्ट्रेटजी हमने बताई है दोस्तों, आपको खुद की एनालिसिस, खुद की रिसर्च ज़रूर करें। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।